और उधर स्वास्थ्य और पर्यावरण के क्षेत्र में लंबे समय से काम करने वाले डॉक्टर योगी ऐरन को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने देश के चौथे सबसे बड़े सम्मान यानी पद्मश्री से सम्मानित किया है। डॉक्टर योगी उत्तराखंड के उन शख्सियतों में से एक गिने जाते हैं जो बिना किसी स्वार्थ के, बिना किसी अपने लाभ के लंबे समय से न सिर्फ लोगों का उपचार और इलाज कर रहे हैं, बल्कि उन्हें एक उन्हें उन्होंने कई एकड़ वन संपदाओं को भी जीवित रखा है और लगातार पर्यावरण के लिए काम कर रहे हैं, पर्यावरण संरक्षण के रूप में काम कर रहे हैं। देहरादून वापस लौटे डॉक्टर योगी ने योगी से हमारे संवाददाता ने खास बातचीत भी की है। ये आपको सुनाते हैं कि इस दौरान उन्होंने क्या कुछ कहा है।
राष्ट्रपति भवन में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने इस बार कई लोगों को, जिन्होंने विभिन्न क्षेत्रों में अपनी सेवाएँ दी हैं, जिन्होंने ऐसी सेवाएँ दी हैं जिससे देश आगे बढ़ रहा है, जिससे आम आदमी आगे बढ़ रहा है, उन्हें सम्मानित किया। कई को पद्मश्री मिला तो कई को पद्म विभूषण, और उन्हीं में से एक हमारे साथ हैं डॉक्टर योगी ऐरन। अब डॉक्टर योगी ऐरन की अगर हम बात करें तो उन्हें अभी इस समय पद्मश्री मिला है। और सर, उत्तराखंड में जब बात की जाती थी तो जब भी सर्जरी की बात करें, जले हुए किसी व्यक्ति की बात करें, तो आपका नाम बड़े गर्व से लिया जाता था, लेकिन अब इस तरह का सम्मान आपको।
नहीं, नहीं, कभी कभी नहीं सोचा था, कभी उम्मीद भी नहीं थी और बस अपने काम में लगा रहा, आ, फ्री सेवा करता रहा। 2006 से फ्री कर रहा हूँ और पैसे भी लेता हूँ, जो पैसे देते हैं उनसे लेता हूँ, लेकिन जो गरीब हैं, इतने इतने गरीब हैं कि उनको कई दफ़ा किराया भी देना पड़ता है।
सर, पूरा जो इस समय जो पुरस्कार मिला, कई लोगों को मिला अलग-अलग, क्योंकि आप वहाँ पे मौजूद थे तो आपने देखा होगा, आपको कैसा लगा इस समय के जो पुरस्कार मिले थे? कई सारे चेहरे तो आपके सामने भी होंगे कि जिनको शायद लोगों ने सोचा भी नहीं होगा कभी पुरस्कार मिलेगा।
देखिए, ये जो नया परिपाटी चली है, इससे सरकार ने 130 करोड़ लोगों को मोबिलाइज़ किया है। जो ये इंस्पिरेशन पहुंचा, ये 130 करोड़ लोगों को पहुंचा। ऐसे ऐसे लोग थे जो नंगे पैर थे। तो ये नई टेक्निक से, नए मेथोडोलॉजी से 130 करोड़ लोग इंस्पायर हुए हैं और हर गांव-गांव में जिक्र है। तो बड़ा पहले मुझे ताज्जुब सा लगा, अब तो मैं बहुत सेटिस्फाइड हूँ। मैं समझता हूँ ऐसा क्यों हुआ।
जी, डॉक्टर योगी ऐरन जी, जिन्हें पद्मश्री मिला है और जिस तरह से उन्होंने बताया कि जिस तरह का पद्मश्री इस समय दिया जा रहा है, ऐसे व्यक्ति जिनको शायद कोई सोचता भी नहीं था, उन्हें इस समय पद्मश्री मिला है। और देश अब ऐसा जरूर लग रहा है कि उन लोगों को भी अपने साथ लेकर आगे बढ़ रहा है जो लोग कभी पीछे छूट जाते थे। मेरे सहयोगी सुनील के साथ मैं योगेश सेमवाल, नेटवर्क 10 देहरादून।